आज हम यह पढ़ेंगे कि स्प्लाइ डिमांड के कंटिनुशन मॉडल कौन से हैं और रिवर्सल मॉडल कौन से हैं तो जो इसमें पैटरन यूज होते हैं वो कुछ चार तरह के हैं जो सबसे पहला होता है वो है रेली, बेस, रेली सेम इसके पुजट, ड्रॉप, बेस, ड्रॉप रेली, बेस, रेली, ड्रॉप, बेस, ड्रॉप अब यह हैं कंटिनुशन मॉडल इनमें क्या होता है जी के प्राइस उपर जाती है, रेली बनाती है फिर थोड़ सी करक्शन करती है, यह हमारी बेस बनती है डिमांड सेम बनता है और दुबारा से रेली टो दी अफसाइड निकल जाती है यह कंटिनुशन मॉडल है कि प्राइस ट्रेंड कंटिनुव कर रही है टो दी अफसाइड अब जो इसके पुजट है वो है ड्रॉप, प्राइस बेस बनाती है, करक्शन करती है एंड ड्रॉप ड्रॉप, बेस ड्रॉप, प्राइस इसमें भी का करती है कि कंटिनुव करती है सेलिंग होई, बेस बनी, दुबारा से सेलिंग होई तो यह हमारे कंटिनुशन मॉडल होते है रेली बेस रेली, ड्रॉप, बेस ड्रॉप इसके इलावा जो reversal model हैं उनमें है जी really, base, drop तो ये हमारे reversal model है really, ये हमारी base and drop तो ये हमारे reversal model है इसके बाद जो अगला reversal model वो ये है के drop, base, rally ये हमारे दूसरा reversal model है continuation model में क्या हैं जी really, base, rally, drop, base, drop reversal model में हैं जी drop, base, rally, rally, base, drop तो ये चार हमारे pattern होते हैं, चार दना के ये pattern होते हैं, दो reversal होते हैं और दो continuation होते हैं, जो first example है हमारे पास वो एक continuation demand model ये हमारी rally to the upside, ये हमारी base और ये again rally to the upside तो जो इस correction का जो ये हमारी base होती है, इसका first initial break होता है, हम इसको catch नहीं करते हैं, हम इसको trade नहीं करते हैं, हम इसके retest को trade करते हैं, जब price तबारा से हमारे demand zone में आती हैं ये first example range created rally based rally की example है, जो यहाँ पर example है, वो pivot created rally based rally की example है जिसमें क्या होता है कि sharp move to the upside, sharp move to the downside and sharp move to the upside ये हमारा continuation model है demand का first वाला है, जी range created demand zone का rally, base, rally अभी ये जो base है, ये हमारी range created है, range created demand zone है, जो price तबारा से इसमें आएगी तो हम यहाँ से trade करेंगे second जो है, वो pivot created है rally, base, rally, तो जब price दुबारा से हमारे demand zone में आएगी तो हम trade करेंगे same to the flip side, continuation supply model, drop, base, drop, अभी ये जो first model है, जो first example आपको नदर आ रही है ये range created supply zone की है, drop, base, drop, तो जो first initial break होगा range का, जो first initial break होगा हमारी base का, हम उसको trade नहीं करेंगे, हम reversal को trade करेंगे, जब prices दुबारा से हमारे supply zone में आएगी की, तो हम trade करेंगे, तो जो दूसरी example है, वो है pivot created supply zone की, drop, base, drop, sharp move to the downside, sharp move to the upside, sharp move to the downside, तो यहां पर भी हम जो initial break होगा, हम उसको trade नहीं करेंगे, हम जब prices retest करेंगे supply zone को, तो हम trade करेंगे, तो यह थे हमारे continuation model, इसके बात जो आते हैं, वो है reversal model, reversal model में हमारे पास वही दो model होते हैं, drop, base, rally, जो first example है हमारे पास, वो है drop base rally की, reversal model, prices नीचे आ रही होती हैं, जो trend होता है, वो exhaust होता है, और उसके बाद यह expansion to the upside, तो यह हमारा drop, यह हमारी base, और यह हमारी rally, तो इसके भी first initial break on trade नहीं करेंगे, हम retest को trade करेंगे, जब दोबारा से prices demand zone में आएंगे, जो second example है, वो है pivot created demand zone की, यह pivot created demand zone जो है, यह reversal model है, drop, base, and rally, दोबारा से बिताता हूं, first जो है, वो है हमारा range created reversal model, demand zone का, जो second है, वो है pivot created reversal model, demand zone का, तो जो prices दोबारा से आएंगे, demand zone में तो हम trade करेंगे, same to the flip side, जो हमारे पास अगली example है, जो अगली picture है, वो है range created supply zone की, अब यह जो range created supply zone है, यह हमारा reversal model है, prices उपर जा रही होती है, एक range बनाती है, and selling, अब यह जो उपर वाला zone है, यह हमारा supply zone है, range created supply zone है, और यह reversal model है, trend change होता है इसमें, वही बात हम इसके reversal को trade करेंगे, हम इसके, जो prices दोबारा से हैंगे, हमारे supply zone में retest करेंगे, तो हम यहां से entry लेंगे, यह range created supply zone का, आपके पास एक example है, जो के reversal model है, इसके बात जो अगली example है, वो है pivot created supply zone की, prices उपर जाती है, and then sell, यह जो trend होता है, वो यहां पर change हो रहता है, चाहे वो M1 में हो, चाहे वो M5 में हो, चाहे वो H1 में हो, चाहे वो H4 में हो, यह हर जगा होता है, यह market के fractals जो हैं, यह हर जगा, हर time frame में एक ही तरीके से काम करते हैं, तो, यह rally, यह हमारे base, और यह दुबार से drop, यह भी reversal model है,